हेलो इस्टूटेंट्स इस वीडियो में सॉल्ट करते हैं कोईशन नमबर सेवन इस कोईशन ने पूछ रहा है वाट रियल नमबर शुट बी सब्ट्रेक्टेड फॉम दा पॉलिनॉमियल इस वन सोड़ेट 3x-2 डिवाइट इग्जेक्ली एक पॉलिनॉमियल दिया है और उस उसको ऐसे समझते हैं कि एक नमबर है 37 और यहां पर हम पूछ रहे हैं कि 37 मेंसे क्या सब्ट्रेक्ट किया जाए कि यह 5 से पूरी तरीके से सब्ट्रेक्ट हो जाए ठीक है कि वाट शुट भी सब्ट्रेक्टेड फ्रॉम दिस नमबर सो डेट इस गम्प्लिटली डिवीजी तो यह क्या बन जाएगा 35 तो अब गयत 35 पूरी तरीके से 5 से डिवीजीबल हो जाएगा क्यों कि यह जो नमबर 37 था यह 5 से पूरी तरीके से डिवीजीबल नहीं था तो यही पूछा जाए ठीक है तो इसमेंसे कम यहां बही करेंगे यह polynomial दियावा है और इसको बोल रहा है कि इससे divide करना है और इसमें से क्या subtract किया जाए इस polynomial में से कि यह polynomial इससे पूरी तरीके से divisible हो जाए तो same काम हम करेंगे यहाँ पर इसको इससे divide कर लेते हैं जो remainder बचेगा उस remainder को हम subtract कर देंगे तो चलो start करते हैं 3x को किससे multiply करें कि 3x cube आ जाए सिर्फ x square से करेंगे तो काम हो जाएगा 3x into x square यह हो गया 3x cube और minus 2 into x square यह हो गया minus 2x square ठीक है minus करते है sign change हो जाएगा minus यह हो गया plus ठीक है तो यह cancel हो गया 10x square plus 2x square यह हो गया 12x square minus 14x plus 9 फिर 3x को multiply करेंगे plus 4x से 3x into plus 4x यह बन गया 12x square और minus 2 into 4x यह हो जाएगा minus 8x minus और यह plus minus 14 plus 8 क्या हैगा यह हैगा minus 6x और plus 9 फिर 3x को multiply करेंगे सिर्फ minus 2 से तो 3x into minus 2 यह हो गया minus 6x और minus 2 into minus 2 यह बन गया plus 4 minus करेंगे तो हाँ यह sign हो गया plus का और यह हो गया minus यह cancel हो जाएगा 9 minus 4 बच गया 5 तो रिमेंडर इस बार 5 बच रहा है तो रिक्वाइड नंबर तो बी सब्ट्रेक्टेड इस फाइफ ठीक है तो इस जो यह पॉलिनोमियल दिया वा था इस पॉलिनोमियल में से गर हम 5 सब्ट्रेक्ट कर दें ठीक है तो उसके बाद जो पॉलिनोमियल बचेगा वो पॉलिनोमियल 3x-2 से कंप्लेटली डिविजिबल होगा ठीक है तो यही फाइंड करना था इस कोश्चन में यह कंप्लेट होगा हमारा कोश्चन मिलते है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कोश्चन के साथ